सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी सत्संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, हम बहुत ही भाग्यशाली हैं जो Satguru mata Sudiksha जी महाराज की छत्र छाया में सेवा सिमरन सत्संग का आनंद मान रहे हैं। सच्चे पातशाह के चरणों में यही अरदास करते हैं, सच्चे पातशाह आप जी ने जिस तरह हमें भक्ति से जोड़ा है इसी तरह हमें जोड़े रखना। आप जी का लख लख शुक्राना है। लख लख शुक्राना करते हुए दासी सतगुरु माता जी का लख लख शुक्राना करते हुए विचार रखने जा रही है। आप जी ये विचार प्रवान करना। सतगुरु माता जी का आशीर्वाद हम सब पर इसी तरह बना रहे। कहते हैं मानव योनि दुर्लभ और भाग्यशाली मानी जाती है। यह भाग्य मनुष्य के रूप में केवल पैदा होने से नहीं बल्कि उस लक्ष्य की प्राप्ति से जुड़े हैं जिसके लिए मानव को ऊंचा दर्जा दिया गया है। निद्रा भोजन भोग भय ए पशु पुरख समान, ज्ञान अधिक एक नर में ज्ञान बिना पशु जान। कहते हैं कि नींद भोजन भोग भय ये तो पशु भी कर रहे हैं, मानव भी कर रहे हैं, पशु भी कर रहे हैं, लेकिन मानव और पशु में फ़र्क यही है कि जो मानव होते हैं उन्हें इस ज्ञान को जानने के लिए विवेक दिया गया है। कहते हैं कि ज्ञान अगर नहीं इंसान ने लिया, मानव चोले में आकर अगर ये ज्ञान नहीं निरंकार का लिया तो फिर उसमें और पशुओं में कोई फ़र्क ही नहीं रह जाएगा। कहते हैं ब्रह्म ज्ञान ही इंसान को पशु से श्रेष्ठ बनाता है, इसलिए और भी दुर्लभ है पूर्ण सतगुरु की शरण में पहुंचकर परम पिता परमात्मा का साक्षात ज्ञान लेकर जीवन के परम लक्ष्य को पाना। sampuran avtar vani में शहंशाह बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने कलमबद्ध किया है, ज्ञान गुरु दा इंसानां नूं रब दा घर दिखलांदा ए, ज्ञान गुरु दा इंसानां नूं मुक्ति मार्ग पांदा ए। इन सभी से अधिकतम दुर्लभ है उस अवस्था का प्राप्त होना जो वैदिक काल से चली आ रही है। आध्यात्मिक मुख्य धारा की बुनियाद वसुधैव कुटुम्बकम अर्थात सारी मानवता को अपना परिवार समझना। यह सारी दुर्लभ प्राप्तियां सतगुरु के ज्ञान और आशीर्वाद से ही मिल सकती हैं। प्रभु परमात्मा का मिलाप और जाप के लिए सतगुरु हमेशा संसार में रहता है। सभी मान्य धर्म ग्रंथों के अनुसार ईश्वर की अनुभूति की, ईश्वर की जानकारी की एकमात्र विधि है समय के सतगुरु की कृपा, जो शब्दों के उच्चारण के साथ साथ प्रत्यक्ष इशारे द्वारा भी संभव है। ब्रह्म बिंदे सो सतगुरु कहिए। पवित्र बाइबल के अनुसार यीशु मसीह जी कह रहे हैं, मैं ही मार्ग हूँ, परम सत्य और जीवन भी मैं ही हूँ। कोई भी मेरे बिना परम पिता परमात्मा तक पहुँच नहीं सकता है। रामचरितमानस में अयोध्या कांड में बताया गया है, सोई जानही जेही देव जनाई, जानत तुम ही तुम ही होई जाई। और कहते हैं पवित्र कुरान के अनुसार अल्लाह रसूल के माध्यम से बोलता है, इसके अतिरिक्त कोई और साधन नहीं है। sampuran avtar vani में यही बात शहंशाह जी ने फरमाई है, कर्म करे जिस ऊपर साईं, बंदा उसनू दए बना, गुरु मिले ता बंदा ओह बन जाता है आप खुदा। जब सतगुरु की कृपा इंसान के ऊपर हो जाती है, सतगुरु मिल जाता है, तो फिर वही इंसान परमात्मा का रूप हो जाता है। ऐसा sampuran avtar vani शब्द नंबर 260 में शहंशाह जी ने फरमाया है, कलमबद्ध किया है। और श्री गुरु ग्रंथ साहिब में कहा है, ज्ञान अंजन गुर दिया, अज्ञान अंधेर विनाश, हर कृपा ते संत पेटिया, नानक मन प्रकाश। सतगुरु की कृपा से सतगुरु ने हमें ज्ञान अंजन दिया है और हमारा जो ज्ञानता का अंधेरा था उसको खत्म किया है। हरि की कृपा से हमें सतगुरु मिला और सतगुरु ने हमारे मन में ये ब्रह्म ज्ञान का प्रकाश कर दिया, ब्रह्म ज्ञान रूपी उजाला दे दिया। गुरु के अलावा प्रभु प्राप्ति का यदि कोई और साधन होता तो कहा जा सकता था कि गुरु ने ज्ञान अंजन, जप तप, पूजा पाठ, व्रत नेम दिया। स्पष्ट कहा गया है कि ईश्वरीय ज्ञान केवल सतगुरु की कृपा से ही प्राप्त हो सकता है। संपूर्ण अवतार बाणी में शहंशाह जी ने कहा है, सच्चियां लिखता लानत पावन, पढ़ना कम नहीं आउणा ए, बिना गुरु दे ज्ञान नहीं हुंदा, बिरथा जन्म गवाउणा ए। शहंशाह जी ने कह दिया है कि सतगुरु के बिना कहीं भी चले जाओ ज्ञान नहीं मिल सकता। सतगुरु ही, पूर्ण सतगुरु ही ब्रह्म का ज्ञान दे सकता है, इस निरंकार को दिखा सकता है। अगर सतगुरु की शरण में नहीं आएगा तो तेरा ये जन्म व्यर्था ही चला जाएगा। कहते हैं कि यह आध्यात्मिक मुख्य धारा लगातार चलती रहती है, परंतु कभी प्रत्यक्ष और कभी गुप्त। प्रत्येक सतगुरु, पीर, पैगंबर अपने समय काल का पहला नहीं बल्कि दिव्य दृष्टि का वर्तमान प्रदाता होता है।
सतगुरु निरंकार एक के बाद एक आता रहता है। जब जब भी धर्म की गलानी होती है, निरंकार का साकार रूप सतगुरु अपना आध्यात्मिक मिशन शुरू कर देता है। यही कारण है कि सतगुरु के कई स्वरूप ज़्यादा जाहिर होते हैं और किसी नए धर्म के स्थापित करने वाले माने जाते हैं। वास्तव में पैगंबर हर समय में रहता है। जब हम धर्म ग्रंथों का अध्ययन करते हैं तो पाते हैं कि आदिकाल से चली आ रही आध्यात्मिक मुख्य धारा के सभी पीर पैगंबर सतगुरु जो समय समय पर अवतरित हुए, उन्होंने इस दिव्य ज्योति के उत्तराधिकार को आगे से आगे सौंपा। इसी उपलक्ष्य में कहा गया है कि जिस प्रकार निरंकार प्रभु परमात्मा शाश्वत है, इसी प्रकार इसका बोध कराने वाला सतगुरु भी शाश्वत है। निरंकार जो प्रत्यख दसे वो सतगुरु कहलांदा है। कहा जाता है कि ब्रह्मांड में सतगुरु सबसे पुराना है और नया भी। ठीक उसी तरह है जैसे दिन और रात युगों युगों से एक दूसरे का पीछा करते आ रहे हैं और अब भी वे नए जैसे हैं। सतगुरु अपना उत्तराधिकारी कभी प्रत्यक्ष व कभी इशारे द्वारा स्वयं ही नियुक्त करता है। नानक गुर ते गुरु होया वेखो तिसकी रजाई। आठवीं पातशाही सतगुरु श्री हरकिशन जी महाराज जब सन सोलह सौ सतासठ में ब्रह्मलीन होने लगे तो उन्होंने इशारा दिया बाबा बकाले। बकाले में श्री गुरु तेग बहादुर महाराज जी गुप्त रूप में रहते थे। सतगुरु की महत्ता जानने वाले सतगुरु को ढूंढ ही निकालते हैं। गुरु भगत मक्खन शाह लबाने की लगन व निष्ठा हमें याद दिलाती है कि किस प्रकार वह बकाला में गए और सतगुरु श्री गुरु तेग बहादुर जी महाराज का असली रूप देखकर नाच उठे, गुरु लाधो रे, गुरु लाधो रे। इसी प्रकार सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने न्यूयॉर्क की 8 मई 2016 को सोलह को जो विचार में कहा, जैसा कि आज अभी मदर्स डे का जिक्र भी हुआ और मनाया भी जा रहा है, योगदान जो मातृशक्ति के होते हैं युगों युगों से रहे हैं और जिसके कर्ज कभी चुकाए नहीं जा सकते। जैसे राजमाता जी का जीवन जो हमने देखा कि किस प्रकार उन्होंने पूर्ण भगत बनकर कोई भी ध्यान न रखते हुए कि मैं किसकी बहू हूँ या किसकी पत्नी हूँ, किसकी माँ हूँ, उस रिश्ते को महत्ता ना देते हुए केवल गुरमत का रिश्ता, एक गुरसिख का रिश्ता सबको जीकर दिखाया। इसी प्रकार से दातार कृपा करे, मातृ शक्ति का सत्कार बना रहे। साथ ही साथ ये भी कहा कि महापुरुषों ने तमाम विश्व भर से यही प्रार्थनाएं अरदासें की कि पूज्य माता जी, पूज्य माता सविंदर जी के बारे में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने 8 मई के विचार, 8 मई 2016 के विचार में कहा कि पूज्य माता जी को भी हम रिष्ट पुष्ट तंदुरुस्त देखें, स्वस्थ देखें। दातार कृपा करे कि वो साध संगत को दर्शन देते रहे और उसी प्रकार से सबको अपना प्यार देते रहे। साध संगत के लिए लगातार जैसे पहले हाथ बटा रहे हैं, बटाते आए और उसी तरह से साध संगत की संभाल करते रहें। सब अपने फर्ज खूबसूरती से अदा करते चले जाएं। घड़ियां बहुत सीमित हैं, एक एक पल बहुत कीमती है, यह लौट के कभी फिर दोबारा नहीं आता है। दातार सब पर कृपा करे ताकि सभी इसी तरह से आगे से आगे बढ़ते चले जाएं। इससे पूर्व 24 जनवरी 2016 को महाराष्ट्र समागम मुंबई में सतगुरु बाबा जी ने अचानक दुनिया को छोड़ने का संकेत दिया। आज गालो, मुस्कुरा लो, महफिलें सजा लो, क्या जाने कल कोई साथी छूट जाए। जीवन की डोर बड़ी कमजोर, किसको खबर कहाँ टूट जाए। पूज्य माता सविंदर जी ना कभी सत्संग की स्टेज पर और ना ही किसी मीटिंग में बोलते थे। बाबा जी कई बार पूज्य माता सविंदर जी महाराज को संकेत देते रहे कि आप बोला करो, कई प्रबंधकीय जिम्मेदारियां निभानी होंगी। यही संकेत साकार रूप में सामने आए जब 13 मई 2016 को सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ब्रह्मलीन हुए और उनकी दिव्य ज्योति परम पूज्य माता सविंदर जी में प्रकट हो गई, जिसकी अनाउंसमेंट 17 मई 2016 को भरपूर संगत में की गई। तब समस्त साध संगत ने समर्पित भाव से सतगुरु माता सविंदर हरदेव जी महाराज की जय का जयकारा लगाकर अपनी खुशी प्रकट की। कॉन्वेंट शिक्षित आध्यात्मिक जागृति से युक्त सामाजिक आध्यात्मिक गतिविधियों का लंबा अनुभव रखने वाले सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज की धर्मपत्नी पूज्य माता सविंदर जी ने sant nirankari mission के, जो कि सर्व साझा विश्वव्यापी आध्यात्मिक सामाजिक और चैरिटेबल संस्थान है, के प्रमुख का जो यह दायित्व संभाला, यह अध्यात्म जगत के इतिहास में महिला सशक्तिकरण का सबसे ऊंचा उदाहरण है।
मिशन की आरंभ से ही मान्यता रही है कि इक्को नूर है सब दे अंदर, नर है चाहे नारी है। अर्थात सतगुरु किसी भी रूप में, किसी भी घट में प्रकट हो सकता है। है ज्ञान गुरु दा गुर होंदा, तन दाता केवल ओला ए, ना तन नूं सतगुरु कहंदे ऐ, ना, ना ही तन चेला हुंदा ए। ना तन नूं सतगुरु कहंदे ने, ना ही तन चेला हुंदा ए। कहते हैं कि जो गुरु है ये ज्ञान होता है, शरीर का नाम गुरु नहीं है। किसी शरीर को सतगुरु नहीं कहते, किसी शरीर को शिष्य नहीं कहते। जो कहते हैं गुरु के ज्ञान को ही गुरु कहते हैं। और फिर आगे कहा है, ए शरीर ब्रह्म नहीं है, ब्रह्म जो एहदे विच बोले। ये शरीर ब्रह्म नहीं है, जो इसके अंदर ये आत्मा बैठी है। कहते हैं ब्रह्म जो ऐदे विच बोले, इसके अंदर जो विराजमान आत्मा है, परम पिता परमात्मा की ये अंश है। कहते हैं आत्मा और परमात्मा का पति पत्नी का मिलन है। जो आत्मा है ये परमपिता परमात्मा की पत्नी है। आपे इस मकान विच बह के ला मकान दा बूहा खोले। कहते हैं कि इस मकान के अंदर जो ये आत्मा है इसका दरवाज़ा ये सतगुरु खोलता है, निरंकार को दिखाता है, निरंकार इसके अंदर प्रकट करता है, इसके अंदर निरंकार की ज्योति प्रकट करता है, इसके अंदर निरंकार को बिठाता है, आत्मा को परमात्मा से मिलाता है, आत्मा को इसके पति परमात्मा से मिलाता है। दुनिया का उद्धार और परोपकार करने के लिए निरंकार का साकार रूप सतगुरु सारी दुनिया का साझा होता है, जो सर्वव्यापी निरंकार का साक्षात्कार और प्रचार करके समाज में प्यार, दया, करुणा स्थापित करता है। कहते हैं श्री गुरु ग्रंथ साहिब में भी लिखा है, बिन सतगुरु किने न पायो, बिन सतगुरु किने न पाया, सतगुर विच आप रखियान, कर प्रगट आख सुनाया। पीर पैगंबर वली अवतार सभी सतगुरु के ही उपनाम हैं। अपने समय में सभी को सतगुरु की शरण लेनी पड़ी। फोल लो इतिहास पुराने, हो गए वलियां पीरां दे, रुख बदले ने सतगुरु नहीं उन्हां दी तकदीरां दे। ज्ञान दे गुड्डे दी अज तीकन सतगुर दे हथ डोर रही। अवतार कहे पर अन्नी दुनिया ऐवें पांदी शोर रही। आदिकाल से आज तक जितने भी पीर पैगंबर सतगुरु के रूप में संसार में आए, उनमें ज्योति निरंकार प्रभु की ही थी, परंतु शरीर समय समय पर बदलते रहे।
कहते हैं कि सभी पीर पैगंबर सतगुरु जितने भी प्रकट हुए हैं, सभी के अंदर ये निरंकार की ज्योति थी और ये निरंकार की ज्योति, ये परम पिता सतगुरु, ये निरंकार की ज्योति को हर एक जीव के अंदर जो आत्मा बैठी है उस आत्मा को ये दिखाता है कि ये तेरा पति है, तूने हर समय इसका सिमरन करना है, तू ही निरंकार, मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। कहते हैं सतगुरु की छत्र छाया में ये आध्यात्मिक मुख्य धारा लगातार चलती रहती है। भगवान राम जी, भगवान श्री कृष्ण जी, यीशु मसीह, मोहम्मद साहिब, श्री गुरु नानक देव जी महाराज और धार्मिक ग्रंथ, वेद, उपनिषद, भगवत गीता, रामायण, पवित्र कुरान, बाइबल, श्री गुरु ग्रंथ साहिब आदि सभी आध्यात्मिक मुख्य धारा के अंग हैं। श्री गुरु नानक देव जी महाराज से लेकर श्री गुरु तेग बहादुर सिंह जी महाराज, श्री गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज दसवीं पातशाही तक, श्री गुरु नानक देव जी महाराज से लेकर दसवीं पातशाही श्री गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज तक सभी समकालीन सतगुरु जितने भी हुए, समय के सतगुरु जितने भी हुए, सभी ने हमें यही समझाया कि इस आत्मा का पार उतारा इस परम पिता परमात्मा से मिलने पर ही हो सकता है। शाश्वत सत्य का बोध कराने वाले सतगुरु के महत्व के बारे में कहा गया है, गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वरा गुरु साक्षात पार ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। तीन लोक नौ खंड में गुरु से बड़ा न कोय, करता करे न कर सके जो गुरु करे सो होए। ब्रह्मांड का स्वामी निरंकार प्रभु परमात्मा सतगुरु के घट में पूरी सृष्टि के कल्याण के लिए दुनिया में अवतरित होता है। ये सारे ही संसार के लिए आता है, सबका उपकार करने के लिए, सा, सारी दुनिया का उपकार करने के लिए आता है और सारी दुनिया के उद्धार के लिए आता है। इस एक के प्रचार के लिए आता है, एक की निरंकार निरंकार की जानकारी देने के लिए आता है। और गुरु जैसा कोई दाता नहीं है और कहते हैं कि गुरु जैसी कोई मत नहीं है। कहे अवतार गुरु के बिना दरगाह में कोई भी लाज रखने वाला नहीं है। दुनिया को कोई भी राजा महाराजा निरंकार ब्रह्म के साकार स्वरूप सतगुरु के समान नहीं हो सकता। दुनिया का कोई भी राजा महाराजा निरंकार ब्रह्म के साकार स्वरूप सतगुरु के समान नहीं हो सकता। इसका यही समझाया गया है। अल्लो अलख न जाए लखिया, गुरु गुड़ दीना मीठा, कहे कबीर मेरी शंका नाशी, सर्व निरंजन डीठा। यहाँ पर कबीर दास जी भी कह रहे हैं कि अल्लो अलख न जाए लखिया, कि गुरु के बिना गुरु के बिना ये अलग की कोई भी लगता नहीं करा सकता, जानकारी नहीं करा सकता। कबीर दास जी कहते हैं जब मैंने इस परम पिता परमात्मा को देखा, मेरी सारी शंकाओं का निवारण कर दिया। इसी तरह ये सतगुरु सच्चा पातशाह ये ब्रह्म ज्ञान देकर सभी को इस परम पिता परमात्मा से मिलाकर पूरे गुरु की यही निशानी पार ब्रह्म निकट कर जानी। पूरे गुरु की यही निशानी है कि वो इस पार ब्रह्म परमात्मा से मिला देता है। इसलिए सतगुरु की शरण में आकर सभी अपना उद्धार करें, अपना लोक सुखी परलोक सुहेला करें। दासी तो यही सभी के लिए सतगुरु माता जी के चरणों में अरदास करती है। ये सच्चे पातशाह जिन्होंने इस ब्रह्म ज्ञान को ले लिया है उनके ऊपर मेहर करना, सेवा सिमरन सत्संग करते चले जाएं। और जिन्होंने अभी तक ये ब्रह्म ज्ञान जिस घट में नहीं आया है उनके ऊपर सतगुरु सच्चे पातशाह आप जी कृपा करना, वो भी इस ब्रह्म ज्ञान से जुड़े और इस आनंद को प्राप्त करें और अपना लोक सुखी परलोक सुहेला करें। संगत जी दासी से विचार करते हुए कई प्रकार की भूलें हुई होंगी, दासी उन गलतियों के लिए आप जी से क्षमा चाहती है और आगे के लिए दासी को सुमत बख्शना। दासी सबके सुखों की कामना के लिए सिमरन करवाएगी। सभी ने मिलकर इस सिमरन में सहयोग देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरुबचन अवतार की जय। आज संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.